Hello everyone, greetings of the day, welcome back to the channel. मैं हूं Dr.Sahil Roy और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel aucommercescholar में। दोस्तों, हम बीकॉम फर्स्ट ईयर की, अ, मनी एंड बैंकिंग सब्जेक्ट को कवर कर रहे हैं, जिसमें फंक्शंस ऑफ मनी में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कंटिंजेंट फंक्शंस ऑफ मनी। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि फंक्शंस ऑफ मनी तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है। पहला होता है प्राइमरी फंक्शन, दूसरा होता है सेकेंडरी फंक्शन, तीसरा होता है कंटिंजेंट फंक्शन, जिसे हम other functions of money भी कंसिडर करते हैं। दोस्तों, इस लेक्चर के बाद इसका पीडीएफ अपने Telegram group में शेयर कर देंगे, तो उसे भी आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए ताकि फ्री आपको ये सारे के सारे कंटेंट्स मिलते जाएं, आपके नोट्स भी तैयार होते जाएं और आपकी एग्जाम की तैयारी और स्ट्रांग होती चली जाए। अगर आपने अब हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि अगर वीडियो से कुछ सीखने को मिले तो लाइक जरूर कीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं और जानते हैं कंटिंजेंट फंक्शंस ऑफ मनी को। सबसे पहली बात कही जा रही है basis of distribution of national income. National income का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसका बेस होता है हमारा मनी। ठीक है, इन्होंने कहा कि in the production of goods and services of any nation the contribution of factors of production of that nation is very important. ठीक है, किसी भी देश में गुड्स एंड सर्विसेज का जो प्रोडक्शन होता है उसमें उस देश के फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या होते हैं आप सभी जानते हैं, जिसमें होता है लैंड, लेबर, ठीक है, कैपिटल, उसके बाद एंटरप्रेन्योरशिप। ठीक, आगे कहा जा रहा है कि according to their contribution they are paid wages, salaries, interest, rent and profit which are determined and paid in the terms of money. तो कंट्रीब्यूशन के हिसाब से उनको वेजेस, सैलरीज दी जाती है, इंटरेस्ट, रेंट दिया जाता है और प्रॉफिट दिया जाता है। देखिए, अगर लैंड है तो लैंड को क्या मिलेगा? रेंट। लेबर को क्या मिलेगा? सैलरीज और वेजेस मिलेगा। ठीक है, कैपिटल है तो कैपिटल को क्या मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा। ठीक है, और एंटरप्रेन्योर जो बिजनेस का मालिक है, जिसने बिजनेस में पैसा लगा करके रिस्क लिया है, उसे क्या मिलेगा? प्रॉफिट मिलेगा। और ये सारा का सारा किसमें डिटरमाइन और पे किया जाता है? मनी के टर्म्स में पे किया जाता है। ठीक है, दूसरा पॉइंट है हमारा means of reducing gap between rich and poor. अमीर और अमीर होता जा रहा है, गरीब और गरीब होता जा रहा है, ये चीज आपने सुनी है। गवर्नमेंट क्या करता है कि इस गैप को रिड्यूस करने के लिए इनके बीच में, अ, ये जो गैप बढ़ता जा रहा है, गवर्नमेंट क्या करते हैं कि जो अमीर होते हैं उनसे टैक्सेस लेते हैं और गरीब को सब्सिडी प्रोवाइड कराते हैं। तो अमीर का जो थोड़ा एक्सेस मनी है उसे लेकर के गरीब को दिया जाता है ताकि ये गैप कम हो सके। तो ये भी किसके टर्म में किया जाता है? मनी के टर्म में किया जाता है। तो इन्होंने बताया to remove inequality of income between rich and poor by preparing and implementing various welfare schemes. तो गवर्नमेंट क्या करती है, अमीर और गरीब के बीच में जो इनइक्वालिटी है इनकम की, अमीर के पास ज्यादा इनकम है, गरीब के पास न के बराबर इनकम है, तो ये जो इनइक्वालिटी है उसे कम करने के लिए गवर्नमेंट बहुत सारे वेलफेयर स्कीम्स बनाती है और उसे इंप्लीमेंट करती है।
आगे कह रहे हैं कि calculation of income and determination of economic inequality is also made in monetary units. तो ये जो कैलकुलेशन ऑफ इनकम है कि भैया कितने रुपए आप कमाते हो जिससे ये पता चले कि आप गरीबी रेखा के नीचे हो कि ऊपर हो, ठीक है। तो ये जो इनकम का कैलकुलेशन है उसके बेसिस के ऊपर ये डिटर्मिनेशन, ये डिटरमाइन करना कि आप अमीर हैं या गरीब हैं, ठीक है, ये मॉनेटरी यूनिट्स में ही किया जाता है। ये था हमारा दूसरा पॉइंट। आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा basis of economic development plan. अब देश का जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, सड़कें चौड़ी होंगी, मेट्रो आएगी, बुलेट आएगी, बुलेट ट्रेन आएगी, बुलेट मतलब बाइक नहीं, बुलेट ट्रेन आएगी, हमारे देश में आ रही है, ठीक है। तो ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, ठीक है, स्मार्ट सिटीज बनेगा, वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, तो उसका बेस भी क्या है हमारा, मनी है। इन्होंने कहा the determination and the valuation of economic plans could be possible due to money only, कि फ्लाईओवर्स बनेंगे तो उसमें कितना खर्चा आएगा, ये मॉनेटरी टर्म्स में ही तो पॉसिबल हो पाया है, मनी है उसी के टर्म्स में वैल्यूएशन किया जा रहा है, तभी तो हम डिटरमाइन करके बता पा रहे हैं। अगला कह रहे हैं कि basis of comparative study of economic development. अब इकोनॉमिक डेवलपमेंट, कहाँ इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है कहाँ नहीं हो रहा है, ये कंपैरिजन आप मनी के टर्म्स में ही कर सकते हैं। जैसे दिल्ली जैसे शहर में अगर कोई इंसान पांच हजार रुपए महीना कमा रहा है तो वहां के हिसाब से गरीब है, लेकिन अगर किसी गांव में कोई इंसान पांच हजार रुपए महीना कमा रहा है तो कंपेरेटिवली ये उतना गरीब नहीं है, क्योंकि गांव में आपके पास मतलब पांच हजार रुपए में थोड़ा बहुत आप गुजारा कर सकते हो दिल्ली के कंपैरिजन, ठीक है, आप समझ रहे हैं, क्योंकि दिल्ली में महंगाई ज्यादा है एक विलेज के कंपेरेटिव। इन्होंने कहा कि basis of comparative study of economic development, जिसमें पहला कह रहे हैं जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है डिफरेंट प्रोविंसेस या स्टेट्स का या डिफरेंट पीरियड्स का रिकॉर्ड किया जाता है मॉनेटरी यूनिट्स में। अब डिफरेंट स्टेट्स की बात करें, इंडिया का सबसे अमीर, सबसे ज्यादा रिच जो स्टेट है जहां सबसे ज्यादा पर कैपिटा इनकम है, that is Goa. एक तो बहुत छोटा सा है, ऊपर से हर घर में होटल बना हुआ है, लोग रहते भी हैं, खाते भी हैं, पीते भी हैं, हर एक बंदा कमा रहा है, ठीक है। टेरिटरी बहुत छोटी है ना, और एक टूरिस्ट प्लेस है। तो इंडिया का सबसे रिचेस्ट स्टेट कौन सा है? गोवा। और इंडिया का सबसे गरीब, पुअर, पोवर्टी लाइन के नीचे वाला स्टेट कौन सा है? बिहार, ठीक है। बिहार में एजुकेशन कम है, पोवर्टी बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो ये डिफरेंस पता कैसे चला दो स्टेट्स के बीच में? ये मॉनेटरी टर्म्स में ही पता चला, पर कैपिटा इनकम, स्टेट की इनकम, ठीक है, उस बेसिस पे पता चला। प्लस हम ग्रोथ को देखते हैं मॉनेटरी यूनिट्स में। जैसे मान लीजिए स्टेट के हिसाब से भी पहले जीडीपी कितनी थी, अभी कितनी हो गई। आप अपनी इनकम भी देख सकते हैं कि भैया पहले कुछ नहीं कमाते थे, आप पढ़ाना शुरू कर दिया, थोड़ा बहुत कमा रहे हैं, फिर धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा है। तो अलग अलग पीरियड्स का भी आप कंपेरिजन कर सकते हैं। आगे कह रहे हैं कि it renders the comparative study of progress made during the different period, ठीक है। ये भी बताते हैं कि इससे आप एक कंपेरेटिव स्टडी कर सकते हैं जिसमें अलग अलग पीरियड्स में आपने कितना प्रोग्रेस किया। जब आपने, जैसे मान लीजिए मैं हूँ, मैंने पढ़ाना शुरू किया था तो दो सौ रुपये में फीस लेता था, फिर बढ़ करके पाँच सौ रुपया हो गया, फिर बढ़ करके हजार रुपया हो गया, फिर बढ़ करके दो हजार हो गया, फिर बढ़ करके पाँच हजार हो गया। तो आप देख रहे हो, ये एग्जाम्पल है, ठीक है, इसको सीरियसली मत ले लीजिएगा, ये एक एग्जाम्पल है। तो ये आप देख पा रहे हो कि समय के हिसाब से फीस बढ़ती जा रही है। चलिए मेरी छोड़ दीजिए, डॉक्टर्स लोग ऐसे ही तो भैया फीस लेते हैं, स्टार्टिंग में कम लेते हैं, बढ़ाते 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 बढ़ाते, ठीक है, फिर किडनी का अपना, फिर पेशेंट को अपना एक इलाज कराने के लिए अपना एक इस ऑर्गन बेचना पड़ता है, फिर जो पैसा आता है उससे दूसरा ऑर्गन का इलाज कराता है। मतलब इतना महँगा हो गया आजकल का डॉक्टर। ये हो गया। आगे कह रहे हैं helpful in capital formation. Capital formation, देखिए कैपिटल का मतलब होता है sum of money which is initially invested in business. Normally Hindi में हम इसे पूंजी कहते हैं। तो पूंजी को जो, जो कैपिटल है उसके फॉर्मेशन में हमारा मनी बहुत हेल्पफुल है। कैसे? इन्होंने कहा कि it has become easy to save money being in circulation in the present form. जो भी एक इकोनॉमी के अंदर, एक देश के अंदर जो सर्कुलेशन में मनी है, जो प्रेजेंट फॉर्म में सर्कुलेट हो रही है, उसे आप बड़े आराम से सेव कर सकते हो। कहाँ सेव कर सकते हो? बैंक में सेव कर सकते हो, ठीक है। आगे कह रहे हैं कि every person save a portion of his income for future, that saving is deposited into banks. हर एक बंदा अपना जो भी कमाता है उसका कुछ पोर्शन बैंक में अपने खाते में जमा करता है, ठीक है, क्योंकि भविष्य इज फुल ऑफ अनसर्टेनिटीज ना, future is full of uncertainties. तो जो भी आपकी अर्निंग है उसका पार्ट ऑफ एक इनकम हम फ्यूचर के लिए बचा करके अपने बैंक में रखते हैं। आगे कहने की money deposited into bank are also invested in shares and debentures issued by companies. तो जो बैंक में पैसा जमा किया गया है, तो बैंक आपको इंटरेस्ट दे रहा है, तो बैंक कहीं ना कहीं से उसको कमाएगा ना, तो बैंक कहीं ना कहीं लोन दे देता है और वो भी अपना शेयर्स डिबेंचर्स कहीं कहीं बड़ी बड़ी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करता है और कंपनीज का कैपिटल फॉर्मेशन हो जाता है, उनको पैसे मिल जाते हैं ना ढेर सारे। आगे बढ़ते हैं। अगला <clears throat> अगला कह रहे हैं कि बेसिस ऑफ क्रेडिट, माफ कीजिएगा थोड़ा गला खराब है। बेसिस ऑफ क्रेडिट, इन्होंने कहा कि credit transactions are continuously increasing with the economic development and credit transactions are based on credit of the parties. It can also be done with the help of money. इन्होंने कहा कि क्रेडिट ट्रांजैक्शंस कंटिन्यूअसली बढ़ते चले जा रहे हैं। क्रेडिट ट्रांजैक्शंस का मतलब उधार में, देखिए नॉर्मली जो बिजनेस होते हैं ना वो क्रेडिट में ही होते हैं, ठीक है, उधारी में। हमने आपको कोई सामान दिया, आप बेच देना, तो हम तगादा करने आएँगे, मतलब वसूली करने आएँगे, महीने की इस तारीख को आएँगे, तो जितना माल बेचा होगा उसका कुछ हमें दे दीजिएगा, फिर हम आपको माल देंगे। तो नॉर्मली जो बिजनेस होते हैं वो क्रेडिट ट्रांजेक्शंस के बेसिस के ऊपर ह्यूज ज्यादा होते हैं। तो credit transactions are continuously increasing, बड़ी तेजी से बढ़ रहा है with the economic development and credit transactions are based on credit of the parties. तो credit transactions credit of the parties के ऊपर बेस्ड है। It can only be done with the help of money. और ये क्रेडिट उधार लेन देन आप मनी के वजह से ही आप कर सकते हो ना, ऐसे कैसे आप कर पाओगे? तो वहाँ बेसिस ऑफ क्रेडिट भी हो गया। अगला basis of measuring solvency. Solvency का मतलब ये होता है कि अगर मैंने किसी से उधार लिया है, अगर मैंने किसी से क्रेडिट लिया है, उधार पैसा लिया है, तो मैं अगर चुका पा रहा हूं तो मैं सॉल्वेंट हूं, और मैं अपना जो ऋण लिया है, उधार लिया है, कर्ज लिया है, वही मैं चुका नहीं पा रहा हूं तो मैं इनसॉल्वेंट हूं, ठीक है। तो बेसिस ऑफ मेजरिंग सॉल्वेंसी कि आप सॉल्वेंट हैं कि नहीं, इन्होंने कहा present money is the basis of saving and present saving is the basis of future credit. Present money के बेसिस को आप अभी सेव करोगे और ये जो प्रेजेंट का सेविंग है यही बनेगा भविष्य में उधार। मतलब भैया मैंने कमाया, उसमें से कुछ पैसा बचा लिया, ठीक है, उसको बचा करके क्या किया, बैंक में रख दिया, बैंक ने उसको किसी को उधार दे दिया, या मैं भी तो उधार दे सकता हूँ ना कि मान लीजिए मैंने घर ही में रखा अपने पास और वो अगर दस हजार, बीस हजार, पचास हजार हो गया और किसी को जरूरत पड़े तो मैं उसे उधार दे सकता हूँ। आगे कह रहे हैं कि cash reserves is the basis of measuring solvency of an institution और द पर्सन। तो जो कैश रिजर्व इंसान अपने पास रखता है वो उसी बेसिस पे सॉल्वेंसी को मेजर किया जाता है किसी इंस्टीट्यूशन का या किसी इंसान का। अगर मेरे पास पैसे नहीं है, कैश रिजर्व नहीं है और मैंने किसी से कर्ज ले रखा है, तो आप मुझे इंसॉल्वेंट ही तो कंसिडर करोगे। लेकिन मेरे पास पैसे हैं और मैंने ले रखा है तो मतलब आप समझ सकते हो तो मैं सॉल्वेंट हूँ। आगे कह रहे हैं कि कैरियर्स ऑफ द डिजायर्स, इसमें कह रहे हैं कि money is called the carriers of the desire का मतलब whatever is desired by you can fulfil it with the help of money. जो भी आप डिजायर कर रहे हो, जो भी आप चाहते हो, जैसे मुझे कार खरीदनी है, मेरा मन है कि मैं एक कार खरीदूं, डिजायर कार नहीं, मतलब डिजायर है कि मैं कोई कार खरीदूं, मारुति की डिजायर नहीं, कोई भी, ठीक है। तो उसके लिए मुझे क्या चाहिए, पैसे, है ना, तो पैसे जमा करने पड़ेंगे, तो पैसे जब आ जाएंगे, जमा कर लेंगे तो फिर, फिर कार भी हो जाएगी, समझ रहे हैं। तो money is called the carrier of desire. आपको लाइफ में कुछ भी चाहिए तो उसे आप पैसे में आप देखोगे कि भैया वो चीज पाने के लिए मुझे कितना पैसा लगेगा, तो आप उस हिसाब से पैसे बचाओगे और उसे फुलफिल करोगे। आगे कह रहे हैं कि बेसिस ऑफ मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन, जिसके पास जितना ज्यादा पैसा होगा उतना ज्यादा सेटिस्फाई होगा, क्योंकि वो अपनी नीड और वांट को पूरा कर लेगा। शायद ऐसे ही होता है। इन्होंने कहा कि if every unit of money spent by the consumer according to the law of equimarginal utility, he can achieve the target of maximum satisfaction. कहने का मतलब मैम, आप ये जो law of marginal equi law of equimarginal utility है ना, मतलब मैंने एक रुपए खर्च किया और उसके बराबर का मुझे सेटिस्फैक्शन मिला, this is law of equimarginal utility. इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है, आप law of equimarginal utility type करके आगे मेरे यूट्यूब चैनल का नाम या Dr.Sahil Roy लिख दीजिएगा तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा। इसको सिंपल भाषा में ऐसे ही समझ लीजिए कि मैं अगर सौ रुपए खर्च करता हूँ, मुझे सौ रुपए के बराबर यूटिलिटी मिलती है, तो मतलब मैं सेटिस्फाई हूँ, ठीक है। तो इन्होंने यही कहा है कि हर यूनिट मनी का जब आप एज अ कंज्यूमर स्पेंड करते हो और सबसे ज्यादा आपको सेटिस्फैक्शन मिलता है, बहुत ज्यादा सेटिस्फैक्शन मिलता है जितना हम सोच करके चल रहे थे, तो आपको बेसिस ऑफ मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन, ठीक है, आपको ज्यादा से ज्यादा सेटिस्फाई मिल गया, आप सेटिस्फाई हो गए, सेटिस्फैक्शन मिल गया, आप सेटिस्फाई हो गए। आगे कह रहे हैं liquidity of money. Money is the most liquid asset in comparison of all other assets. बाकी सारे असेट्स के कंपैरिजन में मनी जो है सबसे ज्यादा लिक्विड असेट है। Money can be said to be the most liquid form of asset, ठीक है, मनी जो है वो सबसे ज्यादा लिक्विड फॉर्म ऑफ असेट है। अगला है basis of plan and public budget, ठीक है। तो गवर्नमेंट का जो प्लान होता है इकोनॉमिक डेवलपमेंट का, गवर्नमेंट क्या एस्टिमेट करती है कि गवर्नमेंट के क्या खर्चे हैं, गवर्नमेंट क्या खर्चा करेगी। बजट जो प्रिपेयर किया जाता है मॉनेटरी यूनिट्स में प्रिपेयर किया जाता है किसी भी देश द्वारा।
ठीक है, जिस देश में वो बिलोंग करते हैं। मतलब government plan economic development, they estimate the expenditures to be made on them. Budgets are prepared on monetary units of that country to which they belong. ठीक है, अगला है basis for measuring price level. Price level को मेजर करने का कि कोई चीज, जैसे कोई पेन है वो दस रुपए का था, अब बारह रुपए का मिलना शुरू हो गया, तो भैया मैगी, हमारी मैगी सौ ग्राम की आती थी दस रुपए की, अब सत्तर ग्राम की आती है बारह रुपया। आप कैसे मेजर कर रहे हो? मनी के टर्म्स में मेजर कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? ठीक है, तो इन्होंने बोला rapid changes in the price level hinders the stable development of the economy. अगर प्राइस लेवल बड़ी तेजी से दिल की धड़कन की तरह बढ़ता घटता रहेगा, स्टेबल नहीं हो, अच्छा स्टेबल होने पर इंसान मर जाता है, नहीं, लेकिन इकोनॉमी में प्राइस का स्टेबल होना बहुत जरूरी है। ठीक है, इंसान की जिंदा रहने के लिए धड़कन ऊपर नीचे होना जरूरी है, स्टेबल हो गया तो आदमी निकल लिया, लेकिन इकोनॉमी के लिए थोड़ा उल्टा होता है। इकोनॉमी के लिए प्राइस लेवल जो है वो बार बार बदली होगा तो that will hinder the stable development. तो प्राइस लंबे समय तक सेम रखने की जरूरत है इकोनॉमी के अंदर। Rapid increase in the price level is called inflation and decrease in it is called deflation, and both of them are not suitable for the economic development of the country. बड़ी तेजी से प्राइस बढ़ना इन्फ्लेशन कहलाता है, बड़ी तेजी से प्राइस का घट जाना डिफ्लेशन कहलाता है। ठीक है, और दोनों एक देश की तरक्की के लिए बिल्कुल सूटेबल नहीं है। ना इन्फ्लेशन आना चाहिए ना डिफ्लेशन आना चाहिए, एकदम प्राइस कांस्टेंट रहनी चाहिए। प्राइस बढ़ गई इन्फ्लेशन आ गया, प्राइस घट गई डिफ्लेशन आ गया, रिसेशन आ गया, बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है। इन्होंने कहा कि by adopting the measure of controlling prices efforts can be made for maintain price level. तो बहुत सारे मेजर्स अडॉप्ट करती है गवर्नमेंट ताकि प्राइसेस को कंट्रोल कर सके, और बहुत सारे एफर्ट लगाती है ताकि प्राइस लेवल को मेंटेन कर सके। ठीक है, आखिरी पॉइंट है हमारा basis for estimating per capita income and per capita production. Per capita income समझते हैं ना? पर कैपिटा इनकम मतलब एक देश के अंदर एक साल के अंदर प्रति व्यक्ति कितना कमाता है, उसकी साल भर की इनकम, ठीक है, उसे हम कहते हैं पर कैपिटा इनकम। आप कहेंगे सर हम तो पढ़ रहे हैं, हम तो कुछ कमाते ही नहीं, लेकिन अगर आपने पर कैपिटा इनकम की डेफिनेशन पढ़ी है तो हम क्या करते हैं कि पूरे देश की इनकम को पूरी पॉपुलेशन से डिवाइड कर देते हैं तो पता चल जाता है कि पर कैपिटा इनकम कितनी है। ठीक है, ऑन एन एवरेज एक व्यक्ति उस देश का कितना कमा रहा है। एंड पर कैपिटा प्रोडक्शन, इसको भी समझ लेते हैं। इन्होंने कहा कि in modern age per capita income has become the basis of estimating the richness of the individual and richness of the nation. तो आज के समय में क्या है कि पर कैपिटा इनकम के बेसिस के ऊपर आप ये अनुमान लगाते हैं, एस्टिमेट करते हैं कि बंदा कितना अमीर है, ठीक है, या एक देश कितना अमीर है। क्योंकि इंडिया के लोग मान लीजिए साल भर में ढाई हजार डॉलर कमा रहे हैं, वहीं सिंगापुर के लोग ढाई लाख डॉलर कमा रहे हैं। तो भैया ढाई लाख डॉलर, ढाई हजार डॉलर, तो डिफरेंस आप समझ पा रहे हो कि अमीर कौन है, गरीब कौन है, ठीक है।
आगे क्या बोल रहे हैं, which country is developed is determined on the basis of per capita income. कौन सा देश ज्यादा डेवलप है वो पर कैपिटा इनकम के बेसिस के ऊपर डिटरमाइन किया जाता है। आगे कहा जा रहा है कि पर कैपिटा जो प्रोडक्शन है PCP determines the productivity और द एफिशिएंसी ऑफ एम्प्लॉइज। बहुत सारे लोग अपने काम करने के समय में टाइम खराब करते हैं, वो उतना एफिशिएंटली काम नहीं करते, जानबूझ के नहीं करते हैं। सरकारी लोग बहुत सारे हैं, मैं सबको नहीं कहता भैया, सरकारी बहुत सारे लोग बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है, मान के चलिए 70-80% लोग अच्छे होते हैं, 20% ने सब बर्बाद करके रखा है। तो वो जो 20% है हम उनकी बात कर रहे हैं कि जो पर कैपिटा प्रोडक्शन है, प्रोडक्शन का मतलब आप कितना एफिशिएंटली काम कर सकते हो। मैं एक टीचर हूँ, मैं दिन, दिन भर में 6 घंटे एफिशिएंटली पढ़ा सकता हूँ, इससे ज्यादा मैं नहीं पढ़ा पाऊंगा, ठीक है। तो ये मेरी एफिशिएंसी है। तो per capita production determines the productivity of efficiency of employees. आगे कह रहे हैं PCI and PCP both are recorded in monetary units. जो पर कैपिटा इनकम है और पर कैपिटा प्रोडक्शन है, दोनों मॉनेटरी यूनिट्स में रिकॉर्ड की जाती है। दोस्तों मुझे मालूम है कि वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया, लेकिन पॉइंट्स बहुत ज्यादा थे। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहा होगा, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आए, हमारी मेहनत अगर आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। On this note, thank you so much for watching this video. Have a good day and all the best for your examination. Good luck. God bless you all.